हेलो फ्रेंट्स, वल्कम बैक टियर ओवन चैनल, बिगनर्स पॉइंट और मैं हूँ शुरूती आपके साथ और आज हम देखेंगे अपना अगला टॉपिक जो है प्लास एथ हिस्ट्री का हमारे लास चैप्टर 6 का नेक्स पॉइंट जुसकी शुरुवायत करेंगे हम the making of New Delhi ने देली को बिनाना कप शुरू किया एटीन जीरो फ्री में बिटिश ने जब पूरी तरह से कंट्रोल कर लिया था देली को जब उन्होंने डिफीट कर दिया था या हरा दिया था मराठास को अब पास्ट को डेमॉलिश किस तरह से किया गया था वो हम देखेंगे 1857 के पहले डेली में यह कुछ डिफरिंट थे उस अधर कॉलोनियल सिटीज के कंपरिजन में मदरास बावबे और कॉलकिता के कंपरिजन मदरास बावबे और कालकिता लिविंग स्पेसिस जो थी इंडियनस की और ब्रिटिश की वो शापली सेपरेट की गई थी मतलब वो लोग एक साथ महीं रहते थे महाँ पर Indians और British अलग-लग रहा करते थे Indians जो थे वो black areas में रहा करते थे हम नाम से ही समल सकते हैं वो well laid out white areas मेर रहते थे Delhi में especially 1st half जो होता था 1st half जो था 19th century का उसमें British जो थे वो उनके wealthier Indians के साथ रहते थे जो एंडियां जिनके बाज़ बहुत जादा पैसा है जो अमीर इंडियन्स हैं उनके साथ पे बृटिश लोग रहा करते थे बैलिट सिटी में British ने enjoy करना शुरू किया था सीखना जो है उसे enjoy करने लगे सीखने से enjoy उन्हें होने लगा था मज़ा आने लगी थी उर्दू और पार्शिन कल्चर को poetry भी वो सीखने लगे थे और वो participate भी करते थे local festivals में establishment जो था देली college का 1792 में हुआ था जिसके करने great intellectual flowering हो गया था science का as well as humanities का largely उर्दू language का बहुत सारे रफ़ करते थे मतब इसको from period 1830 to 1857 तक ये बहुत चला as a period of Delhi raniansis ये हमें कहा गया इसका मतलब कि वो raniansis का मतलब एक rebirth हुआ था art का और learning का डेली में और ये period था 1830 to 1857 का ये सारे की सारे change हुए after 1857 जब revolt जो था उस year का हुआ उसके बाद में जैसे के हमें देखा था rebels जो है वो एक साथ gather हुए जो अपस करने वाले जो थे बगावत में उतरने वाले जोग थे जो एक साथ आगय सिटी में और उन्हें persuade किया बाहदर शाह को उन्हें मानना शुरू किया कि उन्हें फोर्स करना शुरू किया कि वो लीडर बन जा है अप्रेजिंग करने के लिए या फिर उनके लीडर बन जा है इस चीज को आगे बढ़ाने के लिए दिली जो थी तब भी रिबल के अडर कंट्रोल थी रिबल के फोर मंच के लिए देख सकते हैं यहाँ पर बिटिश फोर्स जो है रिकिंग वैगनन्स ओन दे स्टी अफ देली मैं साइकरिंग द रिबल यहाँ पर रिबल हो रहा है कभी एक समय था जब इस नाम की सिती यहाँ पर हुआ गरती थी गालिब लेमेंटेट थी जो चैंजिस हुए है वो गालिब ने वहाँ लिखे है बहुत ही सैड ही या बहुत ही कह सकते कि बुखी होकर उन्होंने अपने पास्ट के बारे में बताया है जो लॉस्ट हो गया था उन्होंने लिखा है कि what can I write मैं क्या लिखू लाइफ ऑफ देली डिपेंस और फोर्ट चांदिनी चॉप देली गैदरिंग्स एड चामुना ब्रीज एड अन्युल कॉल्फ ओर्शन मतलब वो खेह रहे है कि डेली के बारे में मैं क्या लिखू लाइफ जो है डेली की पूरी तरह से फोर्ड पर चांदी चॉप पर डेली गैदरिंग्स पर चामुना ब्रीज पर हुआ करती थी और अन्य किया था on the campaign of revenge and plunder. Famous poet Galip जो थे उन्हें विटनेस किया events को उस समय के और ये किस तरह से उन्हें डिस्क्राइब किया था ransacking of Delhi को 1857 में. When the angry lions, मतब British लोग जो थे जब उन्हें एंटर किया था टाउन में तो they killed the helpless, जो helpless लोग के उन्हें उन्हें ने मार दिया और burnt houses, उन्हें घरों को भी जला दिया. Hordes of mans and women, commoners and nobleman, poured out of Delhi. Hordes मतब कहा सकते हैं कि group जो था man's, women's car or commoners car or noble man's car, उन्हें ने दिली से बाहर फेक दिया. जो तिली के थ्री gates से बहां से and took shelter in a small communities और उन्हें एक छोटी-छोटी communities में घर दे दिया, रहने के लिए एक निवारा दे दिया, छोटी-छोटी जोपनियों के तरफ and tombs outside the city. या कह सकते हैं, city के बाहर tombs दे दिये. Another rebellion रोकने के लिए, British ने exiled कर दिया बहादूर शाह को to Burma. और वो दे थे कि बहादूर शाह को ये लोग चाते हैं कि वो leader बन जा है, तो ये चीज़ ना हो, बहादूर शाह को leader ना पनाया जैसलिए उन्होंने, उन्हें Burma, मतब जो Myanmar है, महाँ पर भेज दिया था, British लोगों से, raise several office palaces, उनके बहुत सारे palaces जो थे उन्हें खतम कर दिया, close down कर दियी gardens को और barracks बना दिये, troops के लिए उनके प्लेस ते, उस जगह पे उनके जो troops है, उनके रुखने के लिए, barracks बना दिये थे, British चाहते थे कि Delhi भूल जाए पूरी तरह से उसके मुगल पास्ट को, area जो था around the fort, ये completely clear कर दिया था, gardens जो थे आसपास के उन सब को हटा दिया, pavilions और mosques जो थे, दो temples जो थे, वो intact रखे गए थे, British चाहते थे clear करना ground को, ताकि उन्हें security reasons मिल सके, मतलब अगर वो ground को clear कर देंगे, तो वहाँ की security जादा बढ़ जाएगी, mosque और particular जो थे, वहाँ पर आइदर वो destroy कर दिये गए, या फिर दूसरे users के लिए ले लिए गए, फॉर इंस्टेंस, जो जीनत अल मजजिद थी, उसे convert कर दिया गया था, बेकरी में, कोई भी worship जो थी, वहाँ पर allow नहीं थी, जामा मजजिद जो थी, वहाँ पर भी worship नहीं कर सकते थे, five years के लिए उसे बंद कर दिया गया था, वन थर्ड जो था, सिटी का वो पूरी तरह से demolish हो गया या खता हो गया था, और उसका कैनल जो था, वो भी पूरी तरह से भढ़ दिया गया था, फिल्ल अप कर दिया गया था, 1870s में Western Walls जो थी, शहाँ जाना बाद की वो तोड़ दी गई ताकि वो establish कर सके एक railway को और अलाओ कर सके city को की वो expand करे अपने आपको इन वाल्स के बहार भी, British जो थे अब रहना शुरू कर दिया था, उन्होंने sprongling civil lines के area में, जहाँ पर उन्हें वो जो नौर्थ में थी, away from the Indians, जहाँ पर Indians बिल्कुल भी नहीं थे, जो वैलेट सीटी के थे, वो इनियन से भी दूर, Delhi College जो था, वो अब स्कूल में बदल गया था, और shutdown हो गया वो 1877 में, अब बंद हो गया 1877 में, Planning and New Capital, New Capital की planning जब की, British जो थे, fully aware थे, या जानते थे, symbiotic importance को Delhi के, जब revolt हुआ, तो after the revolt of 1857, बहुत सारे spectacular events जो थे, वो वहाँ पर होने लगे, Delhi में होने लगे, 1877 में, Viseroy Liot ने organized किया था एक दरबार को, to acknowledge Queen Victoria, as an impress of India, India की impress के नाम से, उन्हें acknowledge करने के लिए, वहाँ पर दरबार में, उन्हें ने organized किया था, एक Liotan को, Remember कि Kolkata जो था, वो तब भी capital था, British India का, बट grand दरबार जो था, वो held हुआ था, Delhi में, Why was this so? मतलब ऐसा क्यों हुआ? कि even though Kolkata जो है, वो capital था, लेकिन फिर भी, जो grand दरबार है, वो Delhi में भरा, तो ऐसा क्यों हुआ? तो रिवॉल्ड के वक पे, British जो थे, उन्होंने realize कि मुगल emperors जो थे, वो still important है, उनके peoples के लिए, और वो देख रहे हैं, मुगल लोगों को, अपने leader के रूप में, ये लोग देखना चाहते हैं, और ये उनका importance जो था, celebrate करने का British power को, उनके pomp के साथ ने, और शो किया गया cities में, मुगल emperors के, had earlier rule, जहां पर मुगल emperors पहले rule किया करते थे, और the place which had turned into the rebel stronghold in 1857, और फिर वो जगद जो थी, वो एक तरह से rebel के लिए turn हो गई, 1857 में, 1911 में, जब King George V. जो थे, उनने crown किया गया था, England में, दरबार जो था, दली में बहरा गया था, उसके लिए, य decision जो था, वो shift किया गया था, capital of India को, from Calcutta to Delhi, और उस समय decision लिया, कि अब जो है, इंडिया का capital of Delhi, Calcutta ना होके Delhi होगा, और यह announce किया गया था, उस grant दरबार में, New Delhi जो थी, वो construct की गई थी, as 10 square mile city, और राय सीना हिल्स, south of existing city, अभी existing city थी थी उस समय में, उसके south में बनने के लिए New Delhi को बनाया गया था, construct किया गया था, 10 square mile की जगह में, और दो अर्किटेक्ट्स ने, Edward Liotens ने, और Harbert Baker ने, जिन्हों ने design की थी New Delhi को, और उनकी बिल्डिंग्स को, गवर्मेंट कॉंपलेक्स in New Delhi कंसिस्ट अफ 2 mile avenue, दो mile avenue जो था, गवर्मेंट इस तरह से उसे बनाय गया था, एक है Kingsway, जो Rajpat, Rajpat माना जाता है Rajpat, और जिसमें Vissaroy Palace, जो है, राष्ट्रपती भवन जिसे कहते हैं, वो बनाय गया था, with the Secretariat building on the either side of the avenue, और avenue के दोनों साइट में, एक Secretariat building बनाय गया थी, फीचर जो थे, इसके गवर्मेंट बिल्डिंग्स के बोरो किये गया थ बट ओर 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 लुक जो था, वो Classical Greece का था, मदो 5th century में जो Classical Greece का जो लुक था वैसा था, कुछ समय के लिए Central Rome जो था, Vissaroy Palace का, वो कॉपी किया गया था, from the Buddhist Tupa at Asachi, और red sandstone और carved screens, और जालीज जो थी, वो बोरो की गई थी, मुगल आर्किटेक्चर से, बट new buildings जो थी, उन्हें assert करना British importance था, बहुती, और इसलिए, आर्किटेक्च जो थे, वो इस चीज के लिए शौर थे, कि विसरोय Palace जो है, वो हायर होगा, तन शाह जहांस, जामा में जिर, how was this to be done, और ये सब कैसे हुआ, new Delhi जो है, उसे बनाने के लिए 20 years लगे, आइडिया जो था, जाह जानाबाद के लिए, there was to be no crowded mahalas, कोई भी crowded mahalas नहीं होना चाहिए, कोई भी masses of narrow balance नहीं होने चाहिए, new Delhi में, broad होना चाहिए, new Delhi, बहुत सा बड़ा-बड़ा सा spacious होना चाहिए, straight streets होनी चाहिए, just prowling, mansions उसके आसपात बने हो, बड़े-बडे buildings बने हो, mansions बने हो, middle में large compounds होना चाहिए, architect जो थे, चाहते थे, new Delhi को represent करना, एक sense of law and order की रूप में, और इसके contrast में, chores of old Delhi, मतब old Delhi को देखेंगे, तो उसके opposite में देखें, तो new Delhi बिलकुल अलग होना चाहिए, new city जो थी, वो clean और healthy space वाली होनी चाहिए, British ने देखा over crowded spaces as unhygienic and unhealthy, जैसे के वो जानत सबसे थे, overcrowded जगा बहुत ही unhygienic and unhealthy होती है, source of disease होती है, और इसका मतभी यह था कि new Delhi जो है, उसे better होना बहुत जरूरी था, और महां पर water supply का, सबसे जादा, कह सकते हैं कि water का supply सबसे जादा होना जरूरी था, sewage disposal और drainage facilities जो थी, वो भी बहुत अच्छी थी, OECD के comparison में, It had to be green, और new Delhi green होना चाहिए था, मदब पेड पौध है, आपर अच्छे लगे होने चाहिए थे, with trees and parks ensuring fresh air, parks होने चाहिए थे था कि fresh air मिल सके, and adequate supply of oxygen, और adequate मतलब जितना चाहिए उतना supply of oxygen भी होना चाहिए था, region of new Delhi की बात करें अगर, this is how viseroy hardage explained the choice of Delhi as a capital, और यह viseroy hardings जो क्यों चुना capital के लिए वो बताया गया है, change जो है वो strike करा था, imagination people's के, जो people's की imagination थे इंडिया के उने strike करा था, and would be accepted by all as an assertion of an unfettering determination to maintain British rule in India, और यह इसलिए ताकि British rule को हम इसी तरह से जो maintain, जो चल रहा था, वो British rule अपना maintain करना चाहते थे इंडिया में, architecture Harvard Baker बिलीब करते थे, new capital जो है, वो sculptural monument होना चाहिए, good government का और unity का, जहां पर इंडिया, which India for the first time in the history, जो इंडिया में first time होगा, इस तरह का हमें new capital बनाना है, और यह enjoy करेगा under British rule, British rule जो थे इंडिया में, यह not a mere veneer of government and culture, यहां पर हम कह सकते हैं कि कोई कम government या उनका culture यहां पर नहीं था, it is new civilization in growth, यहां पर नया civilization पूदी तरह से बना था, a blend of best elements of east and west, और यहां पर कह सकते हैं कि एक mixture था east और west का, जहां कि best elements का mixture था, it is to this great fact that the architecture of Delhi should bear testimony, और यह great fact था, कि architectures जो थे Delhi के, यह बहुत ही अच्छे थे, यह बहुत ही अच्छे थे, यह बहुत ही अच्छ कह सकते हैं कि उन्हें अच्छा इसके लिए नाम मिला होगा, तो friends इस तरह से यहां तक हमने इस chapter को complete किया है, हमाना next topic जो है life in the time of partition, यह हम देखेंगे अपने अगले वीडियो में, तो अगर आपको मेरे वीडियो पसंदाया है, तो प्लीज मेरे च्छानल को subscribe करें, और वी झाल